अज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने वीवो T3X Android मॉइल फोन में आप अपने मुवाल फोन की ग्लूतुथ की ट्रॉलम को आप सौल कैसे कर सकते हैं अज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जान करें देने वालों तो चले हैं आप वीडियो का में स्टार्ट कर लेते हैं इस वाले page में आपको जोना है नीचे की side आना है ठीक है नीचे की side आपको यह option मिल जाता है Bluetooth का Bluetooth पर tap करना है अब इसके अगले page में आपको नीचे storage का यह option टाप करना है तो यहाँ पर आपको यह option मिलता है Android system, Android system पर tap करना है, इसके अंदर भी आपको storage and catch पर tap करना है, अब यहाँ पर भी clear catch पर tap करना है, तो आपको catch के सामला data 0 हो जाता है, अब दीके अगला का में यह करना है, mobile phone का software आपको check करना है, क्या update है या नहीं है, पहले phone का internet चालू कर ल install अगर यहाँ पर लिखावा दिखाई देता है, तो उसे आपको tap करके phone का software अपडेट कर लेना है, अब दीके अगला काम यह करना है, क्या आपको अपने mobile phone को reset करना है, जब मेरे बताएवे पिछले process काम नहीं करता है, कोई भी तब आपको phone को reset करना है, otherwise नहीं करना है, phone को reset करने के लिए phone का setting page open करिए, सबसे उपर आपको search icon पर tap करना है, यहाँ पर सबसे उपर search बार में reset आपको लिखना है, नीचे आपको यह option मिलता है, erase all data factory reset, factory reset पर tap करना है, आपका phone directly आपको setting में लाएगा, erase all data factory reset पर दुबारा tap करेंगे, तो अगले page में सबसे नीचे erase all data क यह option tap करना है, इस से आपका phone reset हो जाएगा और आपकी problem solve हो जाएगी, लेकिन phone को reset करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है, पहली बात ही ध्यान रखने है, आपके phone का जो data है ना, उसका backup ले लिजे अपने phone में, और दूसरी बात ही ध्यान रखने है, आपके phone की Gmail ID और आपका password आपको पहले से note करके रख लेना है, तो यह दो काम आपको पहले करना है, उसके बात phone को reset करना है, तो मेरे बता है, यह सारे process आपको यूज़ करने से आपके mobile phone के Bluetooth की problem solve हो जाएगी, ठीक है?